बारिश होत रहे आ बारिश में सब लोग अपने अपने घर में रहे।
हम्म हम्म।
उ तो जब हाला भइल तो सभे जान।
लइका लागत रहना हरदम मुलाकात होते रहल हउवे।
क्या चीज़ से मर्डर हुआ था उनका?
जो पहले बुलडोजर चलने का आदेश हुआ था उनके घर पे, उसे निरस्त कर दिया है।
चप्पे चप्पे पर पुलिस बैठे हुए थे, लेकिन वो पुलिस बैठे कब? घटना घटने के बाद।
हेंगा डगरिया चलत के कहिए ये नमस्ते।
गोइले के बाद मर्डर भइले जे गोइले के बता कि मर्डर हुआ है।
हम्म। हम चल रहे हैं प्रेम शंकर यादव जी के घर, देखना चाहेंगे सच्चाई क्या है, तो आइए चले प्रेम शंकर यादव जी के घर। अब हम प्रेम जी के घर चल रहे हैं जो अब इस दुनिया में नहीं है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, प्रेम यादव जी के घर के तरफ से भी कई पक्ष आ रहे हैं, उनकी बेटी जो उनके परिवार के लोग हैं वो पक्ष रख रहे हैं। जो पहले बुलडोजर चलने का आदेश हुआ था उनके घर पे, उसे निरस्त कर दिया है कोर्ट ने। तो ये एक परिवार के लिए, जो प्रेम यादव जी के परिवार है उनके लिए अच्छी बात है। लेकिन हम कोशिश करेंगे उनके घर भी जाएंगे, कोशिश करेंगे उनके परिवार से बात करने की, आसपास के लोगों से बात करने की, कि पूरे प्रकरण पे उनका पक्ष क्या है और क्या वो
मातम तो कहीं ना कहीं दोनों जगह है,
दोनों जगह है, लेकिन क्या वो भी मानते हैं? क्योंकि देखिए गुस्सा दोनों परिवार,
और मातम की वजह भी तो आप जानते हैं, जमीन है।
बिल्कुल। खबर जो आ रही है कि premchand yadav समेत ग्यारह लोगों के असलहे का लाइसेंस सस्पेंड, तो अब सस्पेंड करके क्या फ़ायदा?
हाँ, क्या फायदा? हाँ,
एक सवाल ये उठ रहा है कि जो लॉ एंड ऑर्डर के मद्देनज़र ग्यारह लाइसेंस को सस्पेंड किया, किया गया है, तो अब करके क्या फ़ायदा?
को सस्पेंड कर दिया गया। हम्म, अब पछताए होत क्या, एक कहावत है, चिड़िया चुग गई खेत।
क्योंकि हाँ हाँ।
वहां गए थे और मौजूद थे, क्या देखा आपने?
जिस तरीके से वहाँ पे जो माहौल था, जिस चप्पे चप्पे पर पुलिस बैठे हुए थे, लेकिन वो पुलिस बैठे कब? घटना घटने के बाद। और जो पीड़ित परिवार है जहाँ पे जिनका हत्या हुआ, वो कब से आवेदन दे रहे थे? उन्होंने मुख्यमंत्री को आवेदन दिया, उन्होंने ऑनलाइन मुख्यमंत्री के यहाँ भी आवेदन भेजा, हर चीज़ किया, वो अपने तरफ से पूरा कोशिश किए कि मामला को सॉर्ट आउट किया जा सके, लेकिन जो प्रशासन है वो तत्पर नहीं हुई।
जो म-, satya prakash dubey थे वो मुख्यमंत्री साहब के यहाँ भी दरबार में अपने ज़मीन की शिकायत को लेके गए थे, तो फिर उस वक्त प्रशासन और, अ, सरकार ने क्यों इसमें सूझबूझ नहीं दिखाई?
हाँ
अगर उस वक्त सूझबूझ दिखा दी होती तो शायद ये आज ये छह हत्या ना होती।
जी बिल्कुल।
अभी एक महिला मिली है मुझे, प्रेम शंकर यादव के घर कहाँ है? यही बा।
हाँ।
अच्छा, कैसन आदमी रहे?
अरे बड़ा निक रहना आदमी, उनके तो केहू कुछ कहबे ना करी।
बहुत न अच्छा।
बहुत अच्छा आदमी हेंगा डगरिया चलत के कहिए ये नमस्ते।
अच्छा, कितना एज था उनका?
हाँ। हाँ?
कितना एज रहे?
कैसने रहे?
मतलब कितना उम्र के रहे?
अरे अब कौन ढेर उम्र नहीं रहल हवे।
ज़्यादा उम्र नहीं।
नहीं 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 अब तो आधे में न टुकड़े में।
अच्छा, जमीन के लिए होले है।
हाँ। हाँ, अब ई के जानता है बहिनी, हमन के जब जानते नहीं कि जब तक का बतियावल जाई।
अच्छा आदमी थे।
हाँ, बहुत सुंदर आदमी आदमी रहन, न बेईमान रहना, न चोर रहना, न चिकार रहना, न घटिया रहना, एक लमक परदेसी आदमी रहना सब।
कहूँ झगड़ा मार होई चल जात रहन।
premchand yadav जी कैसे लोग थे?
बहुत बढ़िया आदमी रहना ना उनके संग तो केहू रहबे नहीं कैला।
कभी आपसे मुलाकात हुई थी?
उ लइका लागत रहना हरदम मुलाकात होते रहल हुए।
आ, मतलब दिन में मार दिया, रात सवेरे मारा, दिन दहाड़े, मतलब सुबह सुबह मतलब बुला के मार दिया।
हाँ सवेरे। हाँ छः बजे दिन अब का अपने बोला के मरना कि कैसे मरना, मान लीजिए उनका घर उतना दूर है आ उतना दूर के आदमी है तो हमको क्या पता कि कैसे बुला के मारे कि क्या पता।
हाँ, लोग को मदद करते थे।
अरे बहुत मदद करता उनका से यहाँ के ऐसा आदमी था।
अच्छा, ये बताइए कि ये सुनी सुनाई बात है कि प्रेमचंद्र जी को satya prakash dubey ने मारा, कि ये कोई किसी ने देखा? आप लोगों को क्या पता चला कि हाँ
हमको नहीं पता है।
बस खाली आप इतना जानते हैं कि पहले सत्य पर हल्ला हो
हाँ, मतलब ये हल्ला हुआ कि
हम्म हल्ला हुआ
गया पूरा गांव में।
हाँ, कि prem yadav जी की हत्या satya prakash dubey जी ने कर दी।
पूरा गांव में। हमको नहीं पता है कि कौन दुबे किए हैं कि कौन किया, हमको नहीं पता।
हाँ, आप नहीं पता, लेकिन गांव में पता चला कि सबसे पहले premchand yadav जी को मार दिया।
नहीं पता है।
हम्म।
गांव की महिला है और ये चाची बता रही है कि जो premchand yadav थे वो इस गांव के लिए अच्छे थे और लोगों का दुख बांटते थे।
प्रेम
premchand yadav जो थे वो कैसे आदमी थे?
हम्म। अरे बहुत बढ़िया आदमी रहनी है उ। छः महीना साल भर से रहतनी हम एइजा, हम Deoria रहत रहनी है।
अच्छा, Deoria में रहते, लेकिन कभी देखे हैं उनको?
हाँ। हाँ, हम देखले बानी, हमनी के चाची लागत रहनी है उनका।
अच्छा,
हमनी के चाची हमनी के रास्ता चलिए ना तो ये चाची ये चाची कइले रही हैं।
मतलब सबसे मिल मिलजुल के रहते।
हाँ, सबसे मिलजुल के रहत रहनी है, सबसे कहत रहनी है, सुनत रहनी है, आ बहुत बढ़िया आदमी रहनी है।
क्या हुआ था चाची उस दिन, क्या हुआ था?
अभी ये बाबू हमनी के ई ना बता सके नहीं जहाँ बारिश बा नहीं डरत नहीं कि बारिश होत रहे,
डर रहे हैं आप? हम्म
हम्म हम्म
आ बारिश होत रहे, आ बारिश में सब लोग अपने अपने घर में रहे
हम्म हम्म हम्म
हम्म
आ सब अपन काम धाम करत रहे, तो ई के जानता कि कब का हो गइल।
हम्म हम्म
उ तो जब हाला भइल तो सभे जानल।
हम्म क्या हल्ला हुआ था?
हमने ये हाला भइल कि मान के मर्डर हो गया।
हम्म
जब सारी लोग यहाँ से जाने लगे तो हम
तो अच्छा, क्या चीज़ से मर्डर हुआ था उनका? कुछ तो पता होगा, गए होंगे देखने के लिए, कौन चीज़ से मारा था?
अभी ना हमके बता सकन बाकी जब गइले के बाद मर्डर भइले, जे गइले बता दे कि मर्डर हुआ है।
हाँ,
अच्छा, मर्डर हुआ था, क्या हल्ला हुआ कि किसने मार दिया है?
हाँ, ई मन हाला भइल कि कोई मार दिया इनके, अभी नहीं पता चल कि हम हम्म,
हम्म अच्छा, satya prakash dubey ने मारा है, ये हल्ला हुआ था क्या?
अभी ना हमनी के बता सके नहीं जाए, अब तो अगला न जनिए।
हम्म
हाँ, अगला जनिए। अब हमनी
मतलब पता चला कि प्रेम शंकर यादव जी को मार दिया गया, तो आप लोगों में तो रोना आ रहा होगा।
मार दिया गया। हमनी तो खूब रोनी जा, हमनी के हे खड़ा खूब रोनी जा, हमनी चिल्ला चिल्ला रोल जा।
देखे थे उनका सब?
ना हमनी को मर्डर भइल ना देखनी जा, बाहर बाहर
सब देखे थे जब उसके घर में आया था सब पार्थिव शरीर?
उनको ना उ एजा अइबे ना कोई ना,
ओ, यहाँ नहीं आया।
वो बाहर बाहर चीर फाड़ में गए आ चीर फाड़ से सीधे ओजा लाश जरा दिए गए।
हम्म
देवर बता सब
कौन जरा दिया? परिवार वाला ही तो दाह संस्कार किया होगा। ये बताती हैं कि बहुत अच्छे थे। हाँ, इनके कहीं ना कहीं
बहुत बढ़िया आदमी रहनी है वहाँ का न जानी जे ना कि बारहो टोला में ना आदमी मिली,
बारह टोला में ऐसा आदमी नहीं था।
आदमी ना मिली, बहुत अच्छा आदमी रहनी।
झूठ बोलती हैं।
नहीं जी नहीं, ऐसा कोई झूठ नहीं हमनी के।
कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके जात का है इसीलिए झूठ।
ऐसे देखी नहीं, जात के नहीं, हम लोग जात नहीं है, हम लोग हरिजन हैं।
आप हरिजन हैं।
हम लोग हरिजन हैं, वो यादव हैं।
देख सकते हैं कि वो यादव है और ये हरिजन है। बारह टोला सबका सम्मान करते थे।
गरम साबा हाँ सबके बहुत लोग है। ये गांव में जो बारहो टोला में कोनो खतरनाक होई तो केहू नहीं जानी, उ सब अपने आप ऊपर कर लेत रहन हैं। वहाँ खान केहू नहीं खे, केहू नहीं खे।
premchand yadav जी की अच्छाई इनके नज़रों में है।